सम्यक दर्शन, सत्य का दर्शन क्या है, इस पर हमारी चर्चा चली हुई है। और इसके आठ भूषण हैं। पहला निशंकित, शंका नहीं करना, भगवान के वचनों पर शंका नहीं करना। निष्कांक्षित, आकांक्षा नहीं रखना कि मैंने ऐसा किया तो ऐसा हो जाए। निर्विचिकित्सा, फल के प्रति संदेह नहीं करना। अमूढ़ दृष्टि, कल मूढ़ नहीं हो जाना। अमूढ़ दृष्टि, यदि आप सत्य को पाओगे तो आप कभी मूढ़ नहीं हो सकते। मैं देखता हूँ बुढ़ापे में लोग मूढ़ हो जाते हैं, बहुत धर्म ध्यान करते हैं, बुढ़ापे में कुछ पता नहीं लगता मैं क्या करना है, क्योंकि सत्य को नहीं जाना उन्होंने। जो सत्य को जानेगा वो अमूढ़ नहीं। अमूढ़ बताए थे लोक मूर्ता, देव मूर्ता और गुरु मूर्ता, इसकी चर्चा आपके सामने। अब पांच में उपविरहण का अर्थ है निष्काम भावना से संयम, तप, सेवा, विनय, भक्ति, प्रवचन की प्रभावना करना। निष्काम भाव से कोई काम कर रहा है उसकी प्रभावना करना और शुभ कर्म करने को प्रोत्साहन करना। कोई अच्छा कार्य कर रहा है, कोई दान दे रहा है, कोई शील का पालन कर रहा है, बहुत अच्छा है, कोई तपस्या कर रहा है, उसमें आगे सहयोग देना। ये चतुर्विध संघ की सेवा करना, उनको सम्मानित करना। चतुर्विध संघ का मतलब साधु, साध्वी, श्रावक, श्राविका। हम साधु हैं, साध्वी हैं, आप सब श्रावक श्राविका है, कोई भी सब श्रावक श्राविका है। ये समकत, ये उपप्रहण है। इसमें सम्यक दृष्टि जीव गुणग्राही होता है, अन्य मनुष्यों के दोषों की ओर देखता नहीं, गुणों की दृष्टि रहती है, गुणों को ग्रहण करता है। समय का दोष देखना और उन्हें दूर करने का निरंतर प्रचार करना। एक है काक दृष्टि, एक है हंस दृष्टि। कौवा क्या करता है, मैंने कहा था, वो मछली को लेता है और हंस मोती लेता है। ऐसे ही कृष्ण वासुदेव के बारे में कहा जाता है कि वो हमेशा गुण दृष्टि रखते थे। पहले देवलोक के देव में उनकी प्रशंसा होगी, कृष्ण वासुदेव गुण देखता है, अब गुण देखता ही नहीं। एक देव को शंका हो गई कि कैसे हो सकता है, उसने देवता रूप बदल लेते हैं। उसने एक कुत्ते का रूप बनाया, कुत्ता जिसमें पीप बह रही है, वृद्ध है, बदबू आ रही है, गिलान आ रही है, और लेट गया उधर जहाँ कृष्ण महाराज की सवारी आ रही थी। उधर से सवारी आ रही थी, सब जो साथ में सेनापति थे सबने नाक बंद कर लिया, ये कितना बदबूदार कुत्ता यहाँ पड़ा हुआ। कृष्ण महाराज ने कुछ नहीं कहा। बात ही उसने देखा, देखो इसके दांत कितने चमकते हुए, मोती की माला है। कृष्ण ने क्या देखा? दांत देखे कि मोतियों की माला है, चमकते हुए दांत। अब देव तो बकुरना बना के बैठा था और देखता था कि क्या लगता है कृष्ण को। जैसे देव को पता लगा, देव ने रूप बदला, झुक गया कि मैं तो आपको देखने आया था। दृष्टि की बात है, हमेशा पॉजिटिव देखो, नेगेटिव नहीं देखना किसी के बारे में। अपने दुर्योधन और युधिष्ठिर के बारे में द्रोणाचार्य उनके गुरु ने युधिष्ठिर को भी भेजा और दुर्योधन को भी भेजा, जाओ नगर के अंदर कितने सज्जन और कितने दुर्जन हैं पता करके लाओ, चिट्ठी लेके आओ। युधिष्ठिर आया और दुर्योधन भी आया। युधिष्ठिर चिट्ठी देखा, खाली कुछ है नहीं। पूछा युधिष्ठिर से, कहते मुझे कोई दुर्जन नजर ही नहीं आया, सब सज्जन ही सज्जन है। दुर्योधन ने चिट्ठी भर ली, सारे दुर्जन ही दुर्जन। दुर्योधन की दृष्टि क्या है? दुर्जन की है। युधिष्ठिर की दृष्टि क्या है? सज्जन की। तो निज गुण को अपने जीवन में आपके पास गुण है, उनको प्रकट करना है और दूसरों के गुण है उनको बताना है। अपने गुण को छुपाना है और दूसरों को प्रकट करना है। अपनी प्रशंसा नहीं करना, मैं इतना दानवीर, मैं इतना शील का पालन करता हूँ, मैं इतनी सेवा करता हूँ, नहीं, किसी को बताना ही नहीं, छुपा लो। कोई बढ़िया हीरा लेके आते हो, घर घर के दिखाते हो मेरे पास हीरा है, मेरे पास हीरा, क्या करते हो? छुपा के तिजोरी में बंद करके किसको दिखाते हो? जो खास आपकी दोस्त होते उसको दिखाते, सबको नहीं दिखाते। ऐसे यदि आपकी सद्गुण है तो किसी को दिखाना नहीं। उसके लिए क्या करना, प्रभावना करना। बहुत ऐसे उदाहरण आए हमारे पास। अभी आपने सुना अर्जुन माली ग्यारह सौ इकतालीस मनुष्यों की हत्या करके सेठ सुदर्शन जीव और अजीव किया गया था। सुदर्शन ऐसा था, अभय रानी ने उसको निमंत्रण दिया, पौष्टिक तो मेरे आके जा। महलों में बुला लिया सुदर्शन को और उसके रूप पर आसक्त हो गई रानी एक सेठ के ऊपर। सुदर्शन शांत था कि राजा की पत्नी तो माँ के समान है, तुम मेरी माँ हो। अब जब वासना आ जाती है ना, फिर माँ पिता को नजर नहीं आता। रानी को वासना थी और अब देखा कि मेरी बात तो बनने वाली नहीं है, शोर मचा दिया कि ये तो मेरे पास आया था, मेरे शील को लेने, भ्रष्ट करने आया था। आवाज़ फैल गई, राजा तक चली गई। राजा ने सुदर्शन को बुला लिया, सच सच बताओ। कहते हैं सुदर्शन ने नहीं बताया कि मेरे साथ ऐसा हुआ था, तुम्हारी ही रानी ने मुझे निमंत्रण दिया था भोगों का। सुदर्शन ने सोचा कि मैंने कह दिया, क्योंकि मैंने जो कह दिया राजा को मानेगा और रानी को फांसी चढ़ जाएगी। तो रा, राजा ने कहा सत्य बताओ, नहीं तो फांसी पे लटका दूंगा। कहते हैं सेठ सुदर्शन को फांसी पे लटकाया गया, फांसी स्वीकार कर ली, सत्य स्वीकार कर लिया, और कहते हैं वो सूली का सिंहासन बन गया। सेठ सुदर्शन सूली का सिंहासन बन गया, बताया नहीं। ऐसे भी कई कई बार आ जाते हैं समय। तो वही सुदर्शन सेठ अर्जुन माली यक्ष जब वो इतना कर रहा था, राजा श्रेणिक भी जाने को इनकार कर दिया। भगवान महावीर का पदार्पण हुआ, घोषणा होती है। सेठ सुदर्शन ने सोचा कि भगवान आए हैं तो मैं कैसे रुक सकता हूँ। उसने अपने घर वालों से, घर वालों ने इनकार किया, राजा श्रेणिक ने भी इनकार कर दिया कि तुम यहीं से वंदन कर लो, भगवान तो जानते तुम्हारी वंदना ले लेंगे। सुदर्शन ने कहा नहीं, भगवान पधारे तो मैं ज़रूर जाऊंगा। तुम्हारे घर में या आसपास कोई मुनि राजा आए, उनके पास जाओ, भक्ति करो, आहार पानी का लाभ दो, दर्शन करो। ये श्रावक का कर्तव्य है। और श्रावक बहुत पुण्य कमा लेता, इतना पुण्य कमा लेता है, कई बार साधु पीछे रह जाते, श्रावक आगे बढ़ जाते, सेवा करके महान निर्जरा कर लेते। तो सुदर्शन नहीं माना, राजा की आज्ञा नहीं मानी, चला। पता था उसको अंत आया हुआ है। जहां अर्जुन माली खड़ा था मुदगर लेकर के, कहानी आपने बहुत बार सुनी है, पर एक और प्रेरणा मिलती है। देखो धर्म का बल कितना बड़ा बल होता है। और सेठ सुदर्शन ने नहीं कहा ये मेरे ऊपर मुझे मारेगा, ये हत्यारा है, क्या करेगा। अब देखा कि भगवान, अब मैं तो आपके दर्शन करने आने वाला था, बीच में उपसर्ग आ गया, अब यहीं से मेरी वंदना स्वीकार करो। भगवान को वहीं बैठ के वंदना करता है, ध्यान कौशल में बैठ जाता है कि जो भी होगा देखा जाएगा। ऐसे ध्यान में बैठा अर्जुन माली का मुदगर चला ही नहीं, वो देव धड़ाम से गिर गया। ये धर्म का बल। अर्जुन माली गिर गया क्योंकि देव निकल गया, देव की शक्ति नहीं चली और सेठ सुदर्शन के आगे। कितना बड़ा धर्म का बल है। ये होता है, कई बार परीक्षा भी होती जीवन के अंदर। दो बार परीक्षा हुई, सूली का सिंहासन बन गया। और सुदर्शन जब वो उसको मूर्छित हो गया, वो उसको पानी के छींटे दिए। अर्जुन को तो कुछ पता ही नहीं मैं क्या कर रहा हूँ, वो तो यक्ष करा रहा था उसको, तो उसको पूछा कि आप मैं कहाँ बैठा हूँ? सुदर्शन ने कहा मैं दर्शन करने जा रहा हूँ। किसके जा रहे हैं? महावीर के। मैं भी चलूँ साथ में, तुम भी चलो। आप उसने इनकार नहीं किया कि तू तो हत्यारा है, तुझे मैं कैसे लेके जाऊं? कई बार व्यक्ति के अवगुण होते हैं, पर प्रकट कब करने हैं? जब जरूरत है तब प्रकट नहीं करना। सुदर्शन ने कहा चलो मेरे साथ ही चलो। आप सेठ सुदर्शन अर्जुन माली को लेके जाता है, मुनि जी सारी कहानी बताएंगे। महावीर भी जानते थे इसने हत्या की है, और महावीर के पास आकर वंदना करते हैं, महावीर बोध देते हैं और वो दीक्षा ले लेता। भगवान तो सर्वज्ञ जानते हैं ये तरनहार जीव है, मोक्षगामी आत्मा है, और दीक्षा ले लेता है। मुनि जी बताएंगे जितने हत्या की थी छह महीने के अंदर वो बेले बेले तप करता है, उसी नगरी में रहता है। लोग पत्थर मारते हैं, ईंटें मारते, तूने माँ को मारा, बहन को मारा, पत्नी को मारा, वो स्वीकार करता है मैंने मारा। और लोग दीक्षा नहीं देते हैं, पत्थर मारते हैं, बेले बेले का पाप। द्वेष नहीं करता। मेरे कर्म, मेरे कर्म हैं। कोई रोटी देता है, कोई पानी देता है, कोई नहीं देता, जो मिल गया शांत भाव से स्वीकार कर लेता। यहां निर्जरा है। अर्जुन माली ने छह महीने में इतने लोगों ने पत्थर मारे, सिर लहूलुहान हो गया, स्वीकार कर लिया कि मैंने मारा है। कहते हैं छह भगवान तो बिहार कर गए, उसी नगरी में रहा, वो चला जा, जा सकता था अपने कर्म खपाने के लिए। छह महीने में मोक्ष चला गया। ऐसे मोक्ष मिलती है। साधना पड़ता है, तपना पड़ता है, टिकाना पड़ता है, बहुत कुछ करना पड़ता है। एक दो एग्जाम्पल और देता हूँ आपके सामने, बहुत सुंदर है। मृगावती आ रही है, भगवान के दर्शन करने गई, और भगवान के समोसन में तो इंद्र भी आते हैं, देव भी आते हैं। कहते हैं जब भगवान का समोसन था, सूरज और चंद्रमा दोनों ही आ गए, और मृगावती सुन रही थी प्रवचन, सब साथ में चली गई, मृगावती नहीं गई। रात हो गई, जब सूरज चंद्रमा चले गए, अंधेरा हो गया, तो मृगावती से तो अंधेरा हो गया। गई अपने गुरु ने चंदनबाला के पास गई, चंदनबाला ने फटकार लगाई, तुझको पता नहीं लगता, तुम साध्वी हो के वहां कैसे बैठी रही। गुरु ने फटकार लगाई, और मृगावती ने स्वीकार कर लिया, मेरी गलती, मेरी गलती है कि मुझे पता नहीं लगा। अब गलती कुछ नहीं थी, होना था ऐसा हो गया। अब गुरनी ने कहना ही था, गुरनी तो एक अक्सर अनुशासन की होती है। फटकार लगाई, मृगावती पश्चाताप करती, अंत मन से पश्चाताप करती, मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी, गुरनी को मैंने दुखी कर दिया, उपलाम दिया, मेरा इतना विवेक नहीं रहा। किसी को दोष नहीं देती, अपने को दोषी मानती है। और इतना कर्मों की आलोचना, मैं कह रहा हूं, आलोचना का बहुत बड़ा लाभ है। अपने जीवन में आलोचना करो, यूट्यूब में आलोचना है, जितनी आलोचना कर लोगे अपने पापों की आलोचना। हम सबने पाप किए, मैंने भी की, क्रोध किया, मान किया, माया की, लोभ किया, बचपन में कितना, आप भी कभी कभी क्रोध आ जाता है। मैं कोई बहुत बड़ा संत नहीं बन गया, मैं भी आप जैसा हूँ, आपके घर से निकला हूँ, आ जाता है क्रोध, क्षमा मांग लो, माफ कर दो भाई। तो जो छोटी सी छोटी गलती प्रकट करो, तिर जाओगे। मैंने तो कुछ किया नहीं, मैंने कौन करने वाला होता। यदि अपने अवगुणों को छिपाओगे तो वो गांठ बन गई, वो गांठ जन्मों जन्मों तक लंबी चलती। भगवान पार्श्वनाथ और कमठ, नौ महीने कमठ उसको उपसर्ग देता रहा, वो नरकों में गया, पशु बना, अजगर बना। भगवान पार्श्वनाथ ऊपर ऊपर उठते मोक्ष चले गए। क्षमा वीरस्य भूषण बहुत बड़ी बात है। आलोचना मुख, तो मृगावती ने आलोचना करी, आलोचना करने करने केवल ज्ञान प्रकट हो गया। उधर से एक सांप, काला सांप जा रहा था, अंधेरा था, रात को अंधेरी होती है, तो उसने धीरे से सांप को ऐसे किया तो चंदन बाला की आंख खुल गई। तो उसने देखा आंखें खुल गई, तो पता लगा कि सांप, तुम्हें कैसे पता लगा? चंदन बाला कहती है मेरी, तुम्हें कैसे पता लगा? आपकी कृपा। क्या कहती है? आपकी कृपा। तो चंदन बाला को समझ गया, इसको केवल ज्ञान हो गया। तो चंदन बाला पश्चाताप करती है, ओहो इसको तो केवल ज्ञान हो गया, और मैं नहा किसको दुखी करती रही, इसका कसूर क्या था? चंदन बाला ने पश्चाताप किया, उसको बाद में केवल ज्ञान हुआ, मृगावती को पहले हो गया। ये आलोचना, प्रतिक्रमण, प्रायश्चित, हमारे यहाँ बारह प्रकार के तप, बहुत बड़ा बल है इसमें। ये जैन शासन है, जैन धर्म बहुत ऊंचा है। जितना पालन कोई पालन करे। अब अर्जुन माली, माली था, फूल इकट्ठे करता था, मोक्ष चला गया।
ऐसे उदाहरण होते हैं। सम्यक दर्शी पाप नहीं करता, संबंधनसी न्याय, वो पाप को देखता ही नहीं। युधिष्ठिर ने कोई देखा ही नहीं, दुर्योधन ने सारे अवगुण देखे, युधिष्ठिर को नजर ही नहीं आया। ऐसे जीवन में बहुत कुछ घटता है।
प्यारी गुरुवाणी है, बड़ी ही सुहानी है।
नमो अरिहंतानंग नमो सिद्धानंग नमो आर्यनंग नमो जैनंग नमो लोय सब सावनंग धम्मो मंगल मुखी ठमा हिंसा संयमो तपो देवावित्तंग नमं संति जस धम्म श्यामनो श्री चत्तारी मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पाणत्तो धम्मो मंगलम चत्तारी लोगुत्तमा अरहंता लोगुत्तमा सिद्धा लोगुत्तमा साहु लोगुत्तमा केवली पाणत्तो धम्मो लोगुत्तमा चत्तारी शरणं पवज्जामि अरहंते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहु शरणं पवज्जामि केवली पणत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। चारे शरण।
ये अनुपम महापुरुष अपनी ध्यान साधना से, अपने चिंतन से, अपने पुरुषार्थ से संसार को एक नए उजाले की ओर ले जा रहा है। उजाला ज्ञान का, उजाला ध्यान का, उजाला उच्चतम शिखर पर जाने का।